हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, welcome है आप सभी लोगों का। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? Free online classes by Gudiya Keshari के चैनल में मैं gudiya keshari एक बार फिर से तहे दिल से आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ, आप सभी लोगों का अभिनंदन करती हूँ। तो गाइस, हम जो पढ़ रहे थे मैथ की क्लास में रोमन नंबर हमने सीखा। रोमन नंबर में हमने 1 से लेके 5000 तक के रोमन नंबर सीख लिए हैं, ठीक है। वैसे तो मुझे 10 लाख तक पढ़ाने हैं, पर वो सब पढ़ाऊँगी, जस्ट 1 मिनट, थोड़ा देर आपको वेट करना पड़ेगा। और हम जो पढ़ रहे थे क्या कहते हैं रोमन नंबर में, हम पढ़ेंगे numerals की तरफ, जिसमें हमने 100 तक सीख लिया था। आज हम क्या सीखेंगे, तो आज हम मैथ की क्लास में सबसे पहले मैथ, और मैथ की क्लास में आज हम सीखेंगे 100 टू 500 तक के रोमन नंबर, ठीक है। आज यहाँ तक के रोमन नंबर जो ऑलरेडी रोमन नंबर में होंगे और इसे चेंज करेंगे, यानी कि कह सकते हो Roman number change into किसमें, तो numerals में। इसे कैसे numerals में हम चेंज करेंगे, ठीक है। आज इसी की बातचीत होगी। आपको पता भी है और जैसा कि आपको मालूम भी है कि जब भी मैं कोई क्लास स्टार्ट करती हूँ तो एक पहेली के साथ स्टार्ट करती हूँ। तो आज की मैथ की क्लास में एक पहेली मैं आपसे पूछूंगी और जिसका आंसर मैं दूंगी लास्ट में, ठीक है। इसका आंसर आपको लास्ट में मिलेगा। क्वेश्चन क्या है थोड़ा वो देख लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन है दूध की कटोरी में काला पत्थर, ठीक है। दूध की कटोरी में काला पत्थर, पहेली है आपका, दूध की कटोरी में काला पत्थर, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ सोच कर, ठीक है। ये आपका पहेली है। आज मैथ की क्लास का जो पहेली है वह ये है कि दूध की कटोरी में काला पत्थर, जल्दी से बताओ सोच कर, ठीक है। सोच समझ कर भी बोल सकते हो, ठीक है। तो ये क्या है, इसका आंसर अगर आपको जानना है तो आपको पूरा क्लास देखना पड़ेगा। ज़्यादा लंबा क्लास नहीं लेती हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि क्लास बोरिंग हो और आप बोर हो जाओ, ठीक है। चीज़ें पढ़ेंगे बिल्कुल सिक्वेंशियली, यानी कि एक तरीके से सीक्वेंस के अनुसार थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है। तो आज हम 500 तक सीखेंगे और हमने कल सीखा था add and सब्ट्रैक्शन, राइट। तो आज भी हम इसके बाद वही पढ़ेंगे और फिर 5000 करने के बाद उसके बाद मैं आपको कुछ रूल्स लिखवाऊंगी रोमन नंबर के, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ जाओ, इस पहेली का आंसर चाहिए तो क्लास में बने रहो, इसका आंसर मैं लास्ट में जरूर बताऊंगी, ठीक है। आ जाओ, रोमन नंबर की बात की जाए तो मैंने आपको पढ़ा रखा है 5000 तक के। तो रोमन नंबर की बात की जाए तो रोमन नंबर में हम आज जो सीखेंगे, आपको रोमन नंबर मिलेगा उसका नंबर बनाना है। जैसे लिखा है C C X double V I, ठीक है, दिया है C L X C L X V I, ठीक है, आपका दिया है triple C X L V I, ठीक है, आपका दिया है C D V I, yes, आपका दिया है D double X V, ठीक है। अब ये रोमन नंबर आपके सामने दिया हुआ है, ठीक है, ये क्या है, रोमन नंबर है, जिसे किस में चेंज करना है, तो इसे चेंज करना है इनटू नंबर, नंबर में चेंज करना है। नंबर मतलब जो हम काउंटिंग सीखते हैं ना, 1 2 3 4, इसको चेंज करना है इसमें, ठीक है। कभी भी आपके मान लो बुक में या क्वेश्चन में पूछा डबल सी है, इस तरह क्वेश्चन पूछेगा तो सब कैसे सॉल्व करोगे। देखो सॉल्व करने का तरीका, सबसे पहले तो आपको 1 से लेके 100 तक के या फिर 5000 तक मैंने आपको रोमन नंबर बता रखा है, ठीक है। अब देखो इसे कैसे चेंज करते हैं, ठीक है। अब दिया है डबल सी, पहले आता है सी का मतलब क्या होता है, तो सी का मतलब क्या होता है, 100 होता है, राइट। तो यहाँ जो सी है इसका मतलब हुआ 100, फिर क्या दिया है, फिर सी दिया है यानी फिर 100, फिर plus X V, sorry X V I है, एक्स माने होता है 10 और वी आई मतलब होता है 6, यानी इन सभी को आपको क्या करना है, प्लस करना है। जरा प्लस करके दिखाना तो 100, फिर दिया है 100, फिर दिया है 10 और फिर दिया है 6, ठीक है। यहाँ हो जाएगा 6 1 2, यानी कुल मिला के आपका आंसर हो जाएगा 216। यही आ रहा है, प्लस करके देखना कितना आया, 216। तो यहाँ हम लिखेंगे 216। क्लियर है, चीज़ें तो क्लियर हो रही होंगी। आओ आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ें देखते हैं। अगला है CLX। आपको पता है C का मतलब होता है 100 प्लस L का मतलब क्या होता है 50 यानी 50 और X का मतलब होता है 10 यानी 10। अब इन तीनों को प्लस कर दो, क्या प्लस करना है, 100 प्लस 50 प्लस 10, यानी कुल मिलाकर आपका हो गया 160। तो इसका आंसर हो जाएगा 160। क्लियर है। आगे देखो, फिर दिया है CLXVI। अब इसे हमें चेंज करना है किसमें, नंबर में। आपको पता है C का क्या होता है 100 यानी 100 प्लस L का मतलब LX यानी 60 और प्लस VI का मतलब होता है 6, ठीक है। इसे प्लस करते हैं तो हो जाएगा 100 प्लस 60 इक्वल टू 160 प्लस 6 यानी 166।
इतना तो आता ही होगा, है ना। आगे बढ़ते हैं, ट्रिपल सी। ट्रिपल सी का मतलब होता है 300। कितना होता है? 300। तो यहाँ हो जाएगा 300 प्लस कितना है LX। LX किसे कहते हैं? 40 को, यानी 40 को। VI का मतलब होता है 6। अब इसे प्लस करो हो जाएगा 6 4 3, यानी इसका आंसर है 346। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 346, राइट। अब दिया है CDVI। CD का मतलब क्या होता है? तो CD का मतलब होता है 400, राइट। VI का मतलब क्या होता है? 6, यानी 400 में आपको कितना प्लस करना है? 6 करना है। अब भाई राम के पास 400 रुपये है, श्याम के पास 6 रुपये है, और दोनों को प्लस कर दोगे तो कितना हो जाएगा? 406, यानी 406। तो यहाँ हो जाएगा 406, राइट। अब आ गया DXXV। D किसका होता है? 500 का होता है, यानी 500 का। और XXV किसका होता है? 25 का। आपको 500 में 25 प्लस करना है, ठीक है। 500 प्लस 25 इक्वल टू हो जाएगा आपका 525। I hope इतनी चीज़ें क्लियर हो रही है। मैं हट रही हूँ, थोड़ा से ध्यान से देख लो, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर इसे करते हैं कंटिन्यूस, राइट। चलो चीज़ें क्लियर है, आगे बढ़ते हैं और भी देखो, आगे देखो CXLVII, ठीक। फिर दिया है CCLIX, फिर दिया है CCCXLVIII, ठीक। और देखो CD। अब देखो इसे, अब इसे क्या करना है? तो इसे सॉल्व करना है। कैसे? सबसे पहले है CXLVII। आपको पता है C का मतलब क्या होता है? 100 यानी 100 प्लस LX का मतलब होता है 40, यानी यहाँ पे हो गया 40, फिर हो गया प्लस VII यानी इसका मतलब होता है 7। अब आपको 100 में 40 प्लस करना है और फिर इसके बाद प्लस करना है 7। 100 में 40 प्लस करोगे तो 140 होगा, फिर इसमें कितना प्लस करना है? 7, तो हो जाएगा 147। क्या हो जाएगा इसका आंसर? 147, राइट।
कितना हो जाएगा 147। आगे देखो, डबल सी का मतलब होता है 200 यानी 200, एल एल का मतलब होता है 50 यानी 50 और आई एक्स का मतलब होता है 9। अब इसे प्लस कर दो तो हो जाएगा आपका ये 259। क्लियर है। आगे देखो, ट्रिपल सी का मतलब होता है 300, ठीक है। फिर दिया XL, XL होता है 40 और VIII का मतलब होता है 8। इसे प्लस कर दोगे तो सी 300 में 40 प्लस कर दिया 340, 8 प्लस कर दिया हो गया 348। क्लियर है। आगे देखो CD, अब आता है CD किसका होता है, तो CD होता है 400 का, राइट। तो यहाँ लिखेंगे 400। फिर दिया है LXX, आपको पता है LXX किसका होता है 70 यानी 70 का, और प्लस करना है क्या है 5 यानी 5, प्लस कर दो तो ये हो जाएगा 475। क्लियर है। आगे देखो, D का मतलब 500, डबल एक्स का मतलब होता है 20 और VIII का मतलब होता है 8 यानी 528। क्लियर है। आगे देखो CDLVII, CD का मतलब क्या होता है 400, ठीक है, इसका मतलब होता है 400 प्लस LVIII यानी कि L मतलब होता है 50 और 5 6 7 8 58, ठीक है, तो हो जाएगा 458। क्लियर है, क्लियर होगा। मैं हट रही हूँ, थोड़ा ध्यान से देख लो इसे, ठीक है। और फिर पढ़ते हैं सम, सम और सब्ट्रैक्शन आज ही पढ़ के फाइनल करेंगे, ठीक है। आ जाओ, अब यही 500 तक का हम पढ़ लेते हैं क्या सम एंड सब्ट्रैक्शन। मल्टीप्लिकेशन नहीं आता उतना, ठीक है। मैं 500 के बाद कल जो मैं पढ़ाऊंगी सक्सेसर, प्रीडेसर और रोमन नंबर की तरफ बात करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन किस तरीके से आता है, किस किस तरीके से पूछेगा, वो चीज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आपने 5000, 5000, 10 लाख तक पढ़ लिया और आपको पता ही नहीं है प्लस कैसे करते हैं, माइनस कैसे करते हैं, ग्रेटर देन का निशान कैसे लगाते हैं, greater than, less than, equal to का क्या कहते हैं जो साइन होता है वो किस तरीके से लगेगा, यही नहीं पता है तो पढ़ना कोई फ़ायदा नहीं है मेरे ख्याल से, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं क्लास में। तो अब हम पढ़ने वाले हैं सम, ठीक है। हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे सम। सम कह सकते हो, चाहे तो आप कह सकते हो एडिशन। एडिशन माने भी प्लस होता है, सम माने भी आपका प्लस होता है। जैसे आपके सामने लिखा है CCCL plus CLX, अब इसे प्लस करना है। करने का तरीका क्या है, सबसे पहले इन रोमन नंबर का न्यूमर्स लिखो, नंबर लिखो कि आखिर में ये जो आपका रोमन नंबर दिया हुआ है ये किस नंबर का है। जैसे यहाँ दिया डबल सी तो इसका मतलब 200 हुआ, और दिया है एल तो ये हो गया 250। क्लियर है। प्लस एल किसका होता, सॉरी सी किसका होता है 100 का, एल किसका होता है 50 का, और 10 10 होता है, यानी कि ये 100 का है प्लस 50 का है प्लस 10 का है, ठीक है। कितना हो गया 160। क्लियर है।
अब इसे प्लस कर दो, कितना प्लस करना है, 250 में 160 प्लस कर दो, कितना हुआ 0 10 5 11, यहाँ 3 4 यानी 410। कितना हो गया आपका आंसर, इसका आंसर आ गया 410। तो क्या ऐसे लिखेंगे? बिल्कुल नहीं, रोमन नंबर में पूछा है तो रोमन नंबर में ही प्लस करेंगे, ठीक है। तो इसका हो जाएगा 400 का क्या होता है सी और डी, और फिर हो जाएगा 10 का एक्स। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखो, ठीक। अब इसे सॉल्व करते हैं। सी का मतलब क्या होता है 100, एल और डबल एक्स का मतलब क्या होता है 70, ठीक, और वी आई का मतलब होता है वी डबल आई का 7। अगर इसे प्लस करोगे तो आपका आ जाएगा 177, 177 प्लस डबल सी का मतलब होता है 200, ठीक, और एल एक्स का मतलब होता है 40। 200 में 40 प्लस करोगे तो आपका आ जाएगा 240। क्लियर है? अब इसे क्या करना है, हमें प्लस करना है, कितना 177 में 240 को प्लस करना है, तो हो जाएगा 7 4 3 470। कितना आ गया 417। अब कैसे लिखेंगे तो आपको पता है 400 का कितना होता है, 400 का होता है CD और 14 का होगा एक्स we और डबल आई। पढ़ा रखा है इसके पहले वाली क्लास में, देखना सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है। आगे देखो, double C L equal to क्या होगा, ठीक है। आपको पता है डबल सी का क्या होता है, डबल सी का होता है 200 और एल का होता है 50, ये भी हो जाएगा 250। अब इसे दोनों को प्लस करोगे तो आ जाएगा आंसर 500। 500 का रोमन नंबर होता है डी। क्लियर है? I hope clear तो होगा, है ना, क्लियर होगा, बिल्कुल अच्छे से होगा, है ना गाइस। आगे बढ़ते हैं। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, सम करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, इसी तरीके से सम होता है। याद रहे रोमन नंबर में सम देगा तो आंसर भी रोमन नंबर में ही होगा, कहीं ऐसा ना हो क्वेश्चन दे रहा है रोमन नंबर में और आप आंसर लिखो न्यूमरस में, इस तरीके से तो गलत होगा। रोमन नंबर में दिया है तो आंसर भी रोमन नंबर में लिखना। अब पढ़ते हैं हम सब्ट्रैक्शन। तो अब हम पढ़ते हैं सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन को हिंदी में कहते हैं घटाना, जिसे हम लोग पढ़े नहीं है, माइनस, ठीक है, माइनस यानी कि घटाना, ठीक है। अब किस तरह का क्वेश्चन मिलेगा इसमें, ये भी देख लो भाई, नई नई चीज़ें पढ़ने को मिल रही हैं। प्लस माइनस तो हमने नंबर में कर रखा है, पर रोमन नंबर में भी होता है, ये पहली बार पढ़ रहा है, पढ़ने को मिल रहा है, राइट। आओ देखो, जैसे Double C minus C X V. अब इसे माइनस करना है, कैसे करोगे? डबल सी का मतलब होता है 200, क्लियर है, और सी एक्स we का मतलब होता है 115। अब इसे माइनस कर देते हैं, 200 में से आपको 115 माइनस करना है, ये इसे कैरी देगा, ये इसे कैरी देगा, तो कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा 10, 10 में से 5 गया 5, यहाँ बचा 9, 9 में से 1 गया 8 और यहाँ बचा 1, 1 में से कुछ गया कुछ भी नहीं, यानी बचा 85। अब 85 को Roman number में कैसे लिखते हैं, तो Roman number में लिखते हैं एल ट्रिपल एक्स और ये हो गया वी। आया समझ में? आगे देखो और भी क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन है D minus double C L X V। अब इसे सॉल्व करते हैं, राइट। D का मतलब क्या होता है 500 यानी 500, और डबल सी का मतलब होता है 200। एल एक्स we यानी एल मतलब हो गया 50, 10, 60 और 5 यानी हो गया 65, 265, राइट। 500 में से 265 घटाना है, 500 माइनस, ठीक है, कितना 265, राइट। आगे देखो, ये इसे देगा या इसे देगा, यहाँ हो जाएगा 10, 10 में से 5 जाएगा 5, यहाँ बचा कितना 9, 9 में से 6 गया 3 और 5 था, एक इसे दिया था तो यहाँ बचा 4, 4 में से 2 गया 2। कितना आया आंसर? आंसर आया 235। तो इसका आंसर होगा 235। क्या ये सही है? क्या ये सही है? बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये आंसर लिखा हुआ है numerals में, हमें क्या करना है, Roman number में चेंज करना है, ठीक है। आंसर हमें किस में देना है, Roman number में। तो Roman number 200 का कितना होता है 235, यानी 200 प्लस 30 प्लस 5। 200 का क्या होता है, 2 बार सी होता है, 30 का क्या होता है, 3 बार एक्स होता है, और 5 का क्या होता है, वी होता है। क्लियर है? तो ये रहा आपका आंसर। मैं थोड़ा सा हट जा रही हूँ ताकि आप ध्यान से देख सको और इसे समझ सको, ठीक है। I hope चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, है ना। चलो और एक दो क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखो किस तरीके से है, ठीक है। आगे देखो, जैसे है C D minus double C L double X, ठीक। सी डी का मतलब होता है 400 माइनस ये हो गया, डबल सी का मतलब होता है 200 प्लस एल डबल एक्स यानी 70, यानी 270, ठीक। 400 में से 270 माइनस करना है, 0 में से 0 गया 0, 10 में से 7 गया 3, यहाँ बच्चा कितना 3, 3 में से गया 1, 130। कितना आया इसका आंसर 130। 130 का मतलब होता है 100 प्लस 30। 100 का कितना होता है सी, और 30 का क्या होता है 3 बार एक्स।
चीज़ें क्लियर होंगी, है ना, चीज़ें क्लियर हैं इतना मुझे पता है। तो गाइस देख लो, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बताऊंगी, ठीक है, क्योंकि आप खुद बुद्धिमान हो और इसे सॉल्व कर सकते हो, राइट। इतना तो आप कर ही सकते हो। 500 तक के Roman number फाइनल हो गए। कल क्या पढ़ेंगे, तो कल हम पढ़ेंगे सक्सेसर और प्रीडेसर 1 से लेके 500 तक के, ठीक है, 1 से लेके 500 तक के। भाई क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो, क्लास को लाइक किया करो, क्लास को शेयर किया करो, और पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। जितने घर में बच्चे हैं, परिवार में बच्चे हैं, सबको बताओ इस क्लास के बारे में। ये सारी क्लासेस किसके लिए, आप ही लोगों के लिए है। कुछ नया सीखो, कुछ नया सीख के आगे बढ़ो, है ना। जब पढ़ोगे नहीं तो बढ़ोगे कैसे, राइट। चलो अब हम बात करते हैं किसके बारे में, जो मैंने क्वेश्चन पूछा था, दूध की कटोरी में काला पत्थर, जल्दी से बताओ सोच समझ के, ठीक है। दूध की कटोरी में काला पत्थर, पहेली का आंसर देख लो सभी के सब। भाई बहुत सारे लोग तो ऐसे होंगे कि पहेली का आंसर जानने के लिए इस क्लास को देख रहे होंगे, है ना, कि अब वाकई में इस पहेली का आंसर क्या है, ठीक। तो भाई पहेली का आंसर जिन्हें जिन्हें जानना है अपना दिल थाम के बैठिए, मैं आंसर बताने वाली हूँ। क्या दिया है, सब दूध की कटोरी, यानी पूरी तरह से क्या है, वाइट, ठीक है, सफ़ेद कटोरी, और उसके बीच में बैठा है काला पत्थर, तो उसका आंसर है आपकी आंखें, है ना। हमारी आंखें क्या होती है, आप ध्यान से देखो तो वाइट होती है, वाइट के बीच में छोटी सी एक पत्थर होती है जिसे आंख का नगीना कहते हैं, है ना। तो वही जो होता है वो पत्थर, वही चीज़ है, ठीक है। सफ़ेद दूध की कटोरी में काला पत्थर यानी आपकी आंखें। क्लियर है? तो मेरे ख्याल से आप लोग को क्लास पसंद आई होगी, इंटरेस्टिंग क्लास थी, है ना। तो भाई क्लास कैसी लगी जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, bye bye, see you, take care to all of you guys.